अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अज़वर है। पाइथन के सिलसिले का सातवां lesson. For those who are new to this channel, ये सीरीज़ होगी कई घंटों पे मुश्तमिल, ये वीडियो होगा कई घंटों पे मुश्तमिल, और at the end of the course वो लोग जो इस कोर्स को कंप्लीट करेंगे उनको एक फ्री सर्टिफिकेट दिया जाएगा। आफ्टर ड्यू टेस्टिंग आपकी नॉलेज टेस्ट की जाएगी, और कोशिश मेरी ये है कि इसका स्टैंडर्ड बहुत हाई हो, और मैं कोर्स ही तैयार कर रहा हूँ as per standards in Australian universities, और जिस तरह से कॉलेजेस में यूनिवर्सिटीज़ में आपको कोई चीज़ सिखाई जाती है उसका टेस्ट दिया जाता है थॉरो, और उसके बाद आपको सर्टिफिकेशन दी जाती है। आज हम सीखेंगे एक कॉन्सेप्ट लिस्ट कंप्रीहेंशन का, उसके अलावा दो कंपैरिजन ऑपरेटर्स देखेंगे और Modulus operator का प्रैक्टिकल इस्तेमाल देखेंगे। Modulus operator ये होता है कि जब आप किसी नंबर को डिवाइड करते हैं, फॉर एग्जांपल आपने डिवाइड किया पाँच को दो से, तो जो रिमाइंडर बचता है वो एज ए रिज़ल्ट सेव होता है। इसको हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन बड़ा हैवीली क्वेश्चन ये होता है कि Modulus operator का इस्तेमाल कहाँ हो सकता है। तो समझते हैं कॉन्सेप्ट को। सबसे पहले लिस्ट कंप्रीहेंशन को समझते हैं, और समझने के लिए डबल क्लिक करेंगे अपने पाईचार्म के आइकन पर। ये आईडीई है, यानी कि इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट, जिसको हम यूज़ कर रहे हैं पाइथन सीखने के लिए। बहुत सारी आईडीज़ दस्तियाब हैं इंटरनेट पे, आप कोई सी भी आईडी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन पाईचार्म एक काफ़ी पॉपुलर आईडीई है जो कि न सिर्फ सीखने के लिए इस्तेमाल होती है बल्कि प्रैक्टिकल लाइफ में भी पाइथन प्रोग्रामर्स बड़ा, इसका बड़ा हैवीली यूज़ करते हैं। तो मैं राइट माउस क्लिक करता हूँ, बल्कि इससे पहले एक छोटा सा प्रॉब्लम ये आ रहा है लोगों को कि कर्सर मूवमेंट्स नज़र नहीं आती, तो मैं जाता हूँ सेटिंग्स के आइकन में और थीम का कलर चेंज कर देता हूँ, मैं इसको वाइट कर देता हूँ। राइट माउस क्लिक करूँगा मैं अपने प्रोजेक्ट के फोल्डर पे और न्यू न्यू पाइथन फाइल मैं क्रिएट करता हूँ सेवन के नाम से एक फ़ाइल, क्योंकि ये हमारा सेवेंथ लेसन है, और सेवन डॉट पाई के नाम से एक फ़ाइल क्रिएट हो गई, पाइथन फाइल क्रिएट हो गई है। तो लिस्ट कंप्रीहेंशन क्या होती है? लिस्ट कंप्रीहेंशन एक एक्सप्रेशन होती है जो कि एक लिस्ट ऑफ वैल्यूज़ प्रोड्यूस करती है, एक लिस्ट प्रोड्यूस करती है फ्रॉम एन एग्जिस्टिंग लिस्ट। ना बड़ा आ, मुश्किल सी डेफिनेशन है, लेकिन कॉन्सेप्ट बड़ा आसान सा है। लिस्ट हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, तो दोबारा से पहले लिस्ट को डिस्कस कर लेते हैं। लिस्ट एक डेटा टाइप है जिसको जो कि होल्ड कर सकता है मल्टीपल वैल्यूज़ को। फॉर एग्जांपल मैंने एक वेरिएबल क्रिएट किया, इसको मैंने नाम दिया वी लिस्ट, असाइनमेंट ऑपरेटर मैंने लगाया जो कि इज इक्वल टू का साइन है, और उसके बाद लिस्ट की पहचान ये होती है कि इसके अराउंड स्क्वायर ब्रैकेट्स होते हैं। और मैं सिंपली एक लिस्ट क्रिएट कर देता हूँ, वन टू three zero one two three four five और सिक्स, ठीक है। तो ये मल्टीपल वैल्यूज़ हैं जो कि एक ही वेरिएबल में सेव हो गई हैं, और ये कॉन्सेप्ट बड़ा हैवीली यूज्ड है, ये दूसरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में भी यूज़ होता है। जावा स्क्रिप्ट में फॉर एग्जांपल इसको अरेज कहते हैं, यानी कि एक ऐसा वेरिएबल जो कि कई वैल्यूज़ को होल्ड कर सकता है। तो सिंपली इसमें यही हो रहा है कि हमने एक वेरिएबल क्रिएट किया है और इसमें काफ़ी सारे काफ़ी सारा डेटा मौजूद है, काफ़ी सारी वैल्यूज़ मौजूद हैं। तो अगर मैं इसको प्रिंट करूं, वी लिस्ट प्रिंट कर लेते हैं और रन कर लेते हैं अपना करंट प्रोजेक्ट, और इसका एक डेटा टाइप लिस्ट क्रिएट हो गया है जो कि स्क्वायर ब्रैकेट्स से रिप्रेजेंट होता है। अच्छा, ये यहाँ पे मैंने हार्ड कोडिंग की है, आप इसको लिस्ट कंप्रीहेंशन की मदद से ऑटोमेटिकली भी जनरेट कर सकते हैं। तो मैं एक ऐसा सिमिलर काम करूँगा, मैं एक दूसरे वेरिएबल में, एक मैं वेरिएबल क्रिएट करता हूँ वी लिस्ट टू के नाम से, इज इक्वल टू का साइन और स्क्वायर ब्रैकेट्स, और मैं कहता हूँ I for I in range, और मैं सेवन लिख देता हूँ, ठीक है। तो हम एक रेंज क्रिएट कर रहे हैं। सबसे पहले हमने एक फॉर लूप क्रिएट किया है। लूप का मतलब ये होता है कि एक ऐसा लाइन ऑफ कोड जो कि बार बार रिपीट हो सके। तो ये एक लूप है, इसको कहते हैं फॉर लूप। और इसमें यहाँ पे जो फॉर के बाद पहला वेरिएबल है, ये वेरिएबल है यहाँ पे जो कि दो दफ़ा यूज़ हो रहा है। तो ये आई के नाम से जो मैंने वेरिएबल क्रिएट किया है, ये इसकी वैल्यू बार बार चेंज होगी। पहली दफ़ा जब ये रन करेगा तो इसकी वैल्यू होगी ज़ीरो, दूसरी दफ़ा जब रन करेगा और ये सात दफ़ा रन करेगा, ठीक है, दूसरी दफ़ा रन करेगा इसकी वैल्यू होगी एक, तीसरी दफ़ा इसकी वैल्यू होगी दो। तो इसको भी प्रिंट कर लेते हैं, प्रिंट वी लिस्ट टू, जो कि दूसरा वेरिएबल है हमारा। प्रिंट की स्पेलिंग मैंने गलत टाइप कर दी है। रन करते हैं अपने प्रोजेक्ट को, आप देखेंगे एग्जैक्टली सेम चीज़ क्रिएट होगी। इसमें सेवन शामिल नहीं है क्योंकि ज़ीरो से शुरू हो रहा है, लेकिन ये लूप सेवन सात दफ़ा रन हुआ है। One two three four five six seven, क्योंकि ज़ीरो से शुरू होता है और ज़ीरो भी एक वैल्यू होती है तो इसमें सात शामिल नहीं होगा, ठीक है। तो ये है एक लिस्ट कंप्रीहेंशन हमने क्रिएट की है, ठीक है। तो ये एग्जैक्टली सेम रिजल्ट्स हमने क्रिएट किए हैं with the help of list comprehension की, यानी कि this is a way to create a new list by applying an expression to each item in the list. तो एग्जिस्टिंग लिस्ट क्रिएट हो रही है यहाँ पे फॉर आई इन रेंज, जो कि ज़ीरो से लेकर तक है, और चूँकि यहाँ पे हर दफ़ा वैल्यू चेंज हो रही है तो हम क्या, हमने क्या किया, हमने इस वैल्यूज़ को, उन वैल्यूज़ को हर दफ़ा जब भी लूप रन हुआ तो हमने इसको एक एक्सप्रेशन में सेव कर लिया। तो ये आइटरेशन वेरिएबल है, यानी कि आइटरेशन का मतलब होता है किसी चीज़ को रिपीट करना। तो ये सात दफ़ा रिपीट होगी, इसकी इसमें चेंज होगी बार बार इसकी वैल्यू चेंज होगी। तो आइट्रेशन को Urdu में जैसे कहते हैं ना कव्वाली गाना, यानी जिसमें एक लफ्ज़ बार बार दोहराते हैं, या फिर रट्टाफिकेशन भी होती है जिसमें एक चीज़ को बार बार दोहराते हैं। तो रट्टाफिकेशन नहीं होता है कि आप एक ही चीज़ को बार बार दोहरा रहे हैं, लेकिन यहाँ पे आइट्रेशन का मतलब होता है ये रन हो रहा है, दोबारा इसकी वैल्यू बार बार चेंज हो रही है। तो ये आइटरेशन वेरिएबल कहलाता है फॉर लूप में, और ये एक्सप्रेशन कहलाती है। एक्सप्रेशन का मतलब होता है कोई भी लाइन ऑफ कोड जो कि किसी वैल्यू को प्रोड्यूस करे। तो यहाँ पर एक लिस्ट क्रिएट हो रही है जो कि लिस्ट ऑफ वैल्यूज़ है, ठीक। इसका प्रैक्टिकल इस्तेमाल क्या हो सकता है? ये फॉर एग्जांपल सवाल ये पूछा जाता है आपसे अक्सर औक़ात इंटरव्यूज़ में कि आपने एक लिस्ट ऑफ वैल्यूज़ क्रिएट करनी है और उसको आपने स्क्वायर्स करना है। तो हम एक छोटा सा प्रोग्राम लिखेंगे। मैं कहता हूँ v squares is equal to और उसके बाद ब्रैकेट, और मैं कहता हूँ एक्स के नाम से एक वेरिएबल क्रिएट कर लेता हूँ, और मैं कहता हूँ डबल मल्टीप्लिकेशन साइन, और हम ये तरीका है लिखने का किसी भी चीज़ को raise to the power of two करने का, या थ्री या four, raise to the power of sum. तो एक्स एक वेरिएबल है जिसकी पावर को रेस कर रहे हैं हम दो दफ़ा। इसके बाद मैं लिखूँगा for in for x in range, और मैं सात लिख देता हूँ दोबारा से, ठीक है। तो हम एक लिस्ट क्रिएट कर रहे हैं with the help of another list जो कि यहाँ पे क्रिएट हो रही है, और उसमें जो भी वैल्यूज़ आ रही हैं उनको रेस किया जा रहा है to the power of two पर, और उस लिस्ट को हम सेव कर रहे हैं इस वेरिएबल में, ठीक है। तो प्रिंट करते हैं we squares के नाम वेरिएबल को और रन कर लेते हैं अपने कोड को, और दोबारा से ये ये थर्ड प्रिंट है हमारा, बल्कि कन्फ्यूजन को हटाने के लिए मैं इसको कमेंट आउट कर देता हूँ, कंट्रोल फॉरवर्ड स्लैश एक दफ़ा और रन कर लेता हूँ। तो हमने एक लिस्ट क्रिएट की ज़ीरो से लेकर सात तक, जिसमें सात शामिल नहीं है, और हर वैल्यू को हमने रेस किया to the power of two. तो अगर आप ज़ीरो को रेस करेंगे to the power of two तो ज़ीरो ही रहेगा, वन को करेंगे raise to the power of two तो वन रहेगा, लेकिन जब टू को आप रेस करेंगे to the power of two तो two times two is four, three को रेस करेंगे to the power of to तो नाइन हो जाएगा, three to the power of two is nine, और four to the power of two is sixteen, five to the power of two is twenty five, and six to the power of two is thirty six, ठीक है। तो ये हमने स्क्वायर्स क्रिएट कर लिए हैं। अब हम इसी इन्हीं रिजल्ट्स को वापस भी रिवर्स कर सकते हैं with the help of list comprehension की मदद से, ठीक है। तो मैं एक वेरिएबल क्रिएट करूँगा V S Q R T के नाम से कर लेता हूँ, is equal to, और मैं आई का वेरिएबल यूज़ करूँगा और डबल मल्टीप्लिकेशन साइन, और मैं रेस करूँगा to the power of zero point five, ठीक है। यानी कि मैं आई का जो वेरिएबल है इसमें जो भी नंबर सेव होगा उसको रेज करेंगे to the power of half, और किसी भी नंबर को अगर रेज किया जाए to the power of half, इसका मतलब होता है कि आप उसका स्क्वायर रूट निकाल रहे हैं। तो इन तमाम नंबर्स को जिनको हमने स्क्वायर्स किया था इन्हीं का हम स्क्वायर रूट निकालेंगे with the help of another list comprehension. ठीक है, मैं लिखता हूँ फॉर I इन और मैं इस वेरिएबल का नाम दे दूँगा, कॉपी कर लेते हैं इसको, कॉपी और पेस्ट कर देते हैं यहाँ पे। ठीक है, अब इस वेरिएबल को भी प्रिंट कर लेते हैं, print V S Q R T, और रन कर लेते हैं अपने कोड को। आप देखेंगे दूसरी लाइन ऑफ कोड में पहले हमने ये क्रिएट किया स्क्वायर्स को, एक लिस्ट क्रिएट की ज़ीरो से लेकर सात तक, यानी एक्चुअली छः तक, और उसके बाद हमने हर नंबर को रेस किया to the power of to, यानी हमने इसका स्क्वायर कर दिया। ठीक है, तो ये वो लिस्ट आ गई है। इसके बाद हमने एक और लिस्ट कंप्रीहेंशन यूज़ की जिसने अगेन हमारे पास एक लिस्ट क्रिएट कर दी है, और इसको जब हमने प्रिंट करवाया यहाँ पर तो इसमें इनका स्क्वायर रूट निकला है। ज़ीरो का स्क्वायर रूट ज़ीरो होगा, वन का स्क्वायर रूट वन होगा, फोर का स्क्वायर रूट टू होगा, नाइन का स्क्वायर रूट थ्री होगा, सिक्सटीन का स्क्वायर रूट फोर होगा, ट्वेंटी फाइव का फाइव और थर्टी सिक्स का सिक्स। अच्छा, एक बात आप नोट करें कि यहाँ पे डेसिमल्स आ रहे हैं और यहाँ पे डेसिमल्स नहीं है। उसकी वजह ये है कि इस वेरिएबल में जो वैल्यू सेव हो रही हैं वो यहाँ से सेव हो रही हैं। ठीक है, और इसमें एक नंबर है और इसमें ये है डेसिमल। तो यहाँ पे जो नंबर्स हमने क्रिएट किए हैं इनका डेटा टाइप है इंटीजर, लेकिन यहाँ पे चूँकि हमने हर नंबर को रेज किया है to the power of power of zero point five, यहाँ पे एक डेसिमल है, तो ये डेसिमल वैल्यूज़ भी आ रही हैं बाय डिफ़ॉल्ट। इसको फिक्स करने का तरीका ये है कि मैं सिंपली यहाँ पे राउंड का एक मेथड यूज़ कर लेता हूँ, राउंड का फंक्शन, और यहाँ पे पैरेंथेसिस रन कर लेते हैं और आप देखें कि वन का स्क्वायर रूट वन है, फोर का स्क्वायर रूट टू है, नाइन का स्क्वायर रूट थ्री है। तो इस तरह से हमने ये लिस्ट कंप्रीहेंशन की मदद से दो अहम काम किए हैं जो कि आपको बड़े हैवीली यूज़ हो सकते हैं। हो सकता है ये आपको यूज़ ना करना पड़े, लिस्ट कंप्रीहेंशन आपको प्रोग्रामिंग में काफ़ी ज़्यादा यूज़ करनी पड़ेगी। अच्छा, अब एक और जो कि इंटरव्यू क्वेश्चन पूछा जाता है आमतौर से, और ये क्वेश्चन होता है कि आपने एक लिस्ट जनरेट करनी है ज़ीरो टू टेन फॉर एग्जांपल, और उस लिस्ट में से आपने तलाश करने हैं ऑड या इवन नंबर्स। ठीक है, तो मैं इन दोनों लाइंस ऑफ कोड को कमेंट आउट कर देता हूँ, कंट्रोल फॉरवर्ड स्लैश और कमेंट हो गए हैं। इसका मतलब ये है कि ये तमाम लाइनें इंटरप्रेटर हमारा रीड नहीं करेगा। अच्छा, मैं एक वेरिएबल क्रिएट करता हूँ, मैं कर लेता हूँ फॉर एग्ज़ाम्पल We even के नाम से इज़ इक्वल टू, हम इवन नंबर तलाश कर लेते हैं पहले, स्क्वायर ब्रैकेट, और मैं कहता हूँ I for I in range, और मैं अगेन इसमें 11 की रेंज डालूँगा और उसके बाद हम कहेंगे इफ़ की कंडीशन, इफ़ की कंडीशन ऑप्शनल होती है, मैं कहूँगा आई Modulus operator टू, यानी कि मैं आई की भी जो भी वैल्यू उसको डिवाइड करूँगा टू से, और कंपैरिजन ऑपरेटर इस्तेमाल करेंगे, हम करेंगे दो दफ़ा इज इक्वल टू का साइन। अच्छा, यहाँ पे अगर मैं से फॉर एग्जांपल मैं एक वेरिएबल लिखूँ वी नम के नाम से और सिंगल इज इक्वल टू का साइन, और मैं यहाँ पे सिंपली ये कर रहा हूँ कि मैं यहाँ पर एक वेरिएबल क्रिएट कर रहा हूँ, ये असाइनमेंट ऑपरेटर है, और यहाँ पे मैं वैल्यू असाइन कर रहा हूँ इस वेरिएबल को टू की, और मैं एक और वेरिएबल क्रिएट करूँ वी नम टू के नाम से फॉर एग्जांपल, और मैं दो दफ़ा इज इक्वल टू का निशान लगाऊँ और यहाँ पे कोई भी वैल्यूज़ लिख दूँ, तो ये कंपैरिजन ऑपरेटर हो गया। यानी कि मैं कोशिश ये कर रहा हूँ चेक करने की क्या कि इस वेरिएबल में वी नम टू में जो वैल्यू सेव है क्या वो फोर के बराबर है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने कंपैरिजन ऑपरेटर इस्तेमाल किया है, हम कह रहे हैं if it is if it is equal to zero, अगर मैं आई की वैल्यू को डिवाइड करूँ टू से और उसकी वैल्यू जो रिमाइंडर हो, ये Modulus operator है, इन रिमाइंडर को कंपेयर करेगा। दो को मैंने ये, ये फॉर एग्जांपल चार को मैंने डिवाइड किया दो से, तो ये कम्प्लीटली डिविजिबल है चार दो से, और रिमाइंडर इसका क्या आएगा ज़ीरो। तो अगर ज़ीरो आए तो उस नंबर को सेव कर दे इस एक्सप्रेशन में, ठीक है, और वो एक्सप्रेशन यहाँ पे सेव हो जाएगी। तो ये हमने जैसे पहले कहा था कि आइटरेशन वेरिएबल है, ये रिपीट होगा बार बार, और उसके बाद ये एक्सप्रेशन है। इसको अगर मैं यहाँ पे प्रिंट करवाऊँ वी इवन के वेरिएबल को, तो हमारे पास एक से लेकर दस तक जितने भी जितने भी इवन नंबर्स हैं वो प्रिंट हो जाएंगे लिस्ट में, ज़ीरो से लेकर ग्यारह तक की लिस्ट में जो भी इवन नंबर्स हैं। रन करते हैं और आप देखें कि ज़ीरो से लेकर ग्यारह तक की लिस्ट में जितने भी इवन नंबर्स थे उनकी एक लिस्ट जनरेट हो गई है। और लिस्ट का मतलब ये होता है कि एक वेरिएबल जिसमें मल्टीपल वैल्यूज़ हैं, और इसको आइडेंटिफाई करने के लिए वन मोर टाइम ये स्क्वायर ब्रैकेट्स होते हैं। इसी लाइन ऑफ कोड को हम थोड़ा सा मॉडिफाई कर सकते हैं, कंट्रोल सी करके और कंट्रोल we कर लेते हैं, और मैं इस दफ़ा कह देता हूँ एक वेरिएबल का नाम चेंज कर देता हूँ, मैं इसको कहता हूँ वी ऑड, ऑड नंबर तलाश कर लेते हैं हम, और हम कहते हैं नॉट इक्वल टू का असाइन कंपैरिजन ऑपरेटर, ठीक है, इस तरह से लिखते हैं ये एक्सक्लेमेशन मार्क और इज इक्वल टू का साइन। हम कह रहे हैं कि अगर किसी नंबर को डिवाइड किया जाए दो से और उसका रिमाइंडर, ये Modulus operator है, पाँच को आपने डिवाइड किया दो से तो रिमाइंडर वन आएगा। तो अगर वो रिमाइंडर ज़ीरो के बराबर नहीं है तो वो नंबर इस वेरिएबल में सेव हो जाए और ये तमाम रिज़ल्ट इसके इस वेरिएबल में सेव हो जाए। और वी के बाद मैं करवा देता हूँ प्रिंट करवाता हूँ मैं वी ऑड के वेरिएबल को। रन करते हैं दोबारा से तो आप देखें कि यहाँ पे पहली दफ़ा जो हमने प्रिंट करवाया, सारे के सारे इवन नंबर्स हैं और दूसरी दफ़ा जो हमने प्रिंट करवाया, उसमें सारे के सारे एक से लेकर दस तक जितने भी ऑड नंबर्स आते हैं वो प्रिंट हो रहे हैं। और इस रेंज को आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है? एक सौ एक सौ एक कर दें फॉर एग्जांपल और यहाँ पे भी एक सौ एक कर दें। तो विद इन सेकेंड्स आपने एक से लेकर सौ तक जितने भी इवन नंबर्स हैं वो प्रिंट कर लिए और उसके बाद आपने सारे ऑड नंबर्स भी प्रिंट कर लिए। So this was the practical use of list comprehension का बड़ा हेविली कॉन्सेप्ट है और बड़ा आसान सा है। बाय डेफिनेशन अगेन सिंपली एक लिस्ट क्रिएट होती है लिस्ट Comprehension में with the help of an existing list ठीक है? तो आसान अल्फाज में एक लिस्ट क्रिएट कर रहे हैं हम with the help of list comprehension लेकिन बाय डेफिनेशन अगर आपसे पूछा जाए किसी इंटरव्यू में क्वेश्चन तो हम एक लिस्ट जनरेट करते हैं लिस्ट Comprehension की मदद से with the help of an existing list जिसमें एक एक्सप्रेशन यूज़ होती है। यहाँ पे ये एक्सप्रेशन है, ठीक है, जो कि ज़्यादा आसानी से नज़र आ रही है, और यहाँ पे भी एक एक्सप्रेशन है, और ये आइट्रेशन लूप है फॉर लूप में। ये आइट्रेशन वेरिएबल है फॉर लूप में। इसके अलावा जो हमने यूज़ किए कॉन्सेप्ट्स वो कंपैरिजन ऑपरेटर्स थे, ठीक है, ये और ये दो कंपैरिजन ऑपरेटर्स हमने यूज़ किए हैं, बहुत सारे कंपैरिजन कंपैरिजन ऑपरेटर्स होते हैं, जिसको हम सीखेंगे किसी अगले लेसन में, और ये Modulus operator है, ये भी लोग सवाल करते हैं कि जी जब सिखाया जाता है कि जी Modulus operator क्या होता है अर्थमेटिक ऑपरेटर्स में, और बताया जाता है कि ये रिमाइंडर की वैल्यू आपको प्रोवाइड करता है, तो लोग सोचते हैं कि ये रिमाइंडर की वैल्यू कहाँ पे यूज़ होती है। तो बहुत सारे प्रोग्राम्स में ऐसे हैं जिसमें आपको रिमाइंडर की वैल्यू यूज़ करनी पड़ती है, किसी भी नंबर को डिवाइड करें दूसरे नंबर से, जो रिमाइंडर की वैल्यू आपको यूज़ करनी पड़ती है, जिसमें से दो एग्जाम्पल्स आपके सामने ये मौजूद हैं। उम्मीद है कि ये लेसन कुछ लोगों के लिए सूदमंद साबित होगा। प्रैक्टिस करनी है आपने इन तमाम कॉन्सेप्ट्स की, एग्ज़ाम में ये तमाम कॉन्सेप्ट्स आपसे पूछे जाएंगे और थॉरोली पूछे जाएंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।